हेलो गाइज वेलकम बैक तू माई चैनल सो गाइज आप देख सकते हैं आज मैं आपके लिए फिर से कोनी धमाके दार टॉय कलेक्शन का वीडियो लेके आया हूँ गाइज आप देख सकते हैं आज मेरे पास बहुत सारे डिफरेंट टाइप के बहुत ही ज़्यादा यूनीक यूनीक टाइप के बहुत ही ज़्यादा महिधार महिधा टॉय आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरे पास एवेंजर का एक सेट है जिसके अंदर आपको बहुत सारे स BTS का एक सेट है अगर आप BTS के फैन है तो गाइस कॉमेंट में बताना और यहां पे एक होवर बोर्ड आरन मैन को मैं यहां पर लगा दूँगा इसको पर तो यह होवर बोर्ड बन जागा यहां पर चलने वाला एलिफेंट और बहुत सारे डिफेंट टैप टोई आज आज आप पर बहुत ही प्यारा सा RC हेलिकोप्टर यह देखो आप देख सकते हैं कितना ज्यादा अमेजिंग है इसका नाम है वी मैक्स हेलिकोप्टर है ना और आप इसकी पहले प्रोपेलर की क्वालिटी देखो गाई यह देखो अगर यह चीज़ से टकराएगा तो टूटेगा नह पीछे से पूरा मैटल का बना हुआ है यह देखो और यह पर एक एक लगो ना चोटा जो कि सिर्फ टेजाइन के बनाए गया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं पीछे से कैसा दिखाए yay रो इसकी पूरी बोडी मैटल क्वालिटी है जैसके आए देख सकते हैं वा्यु कि और गाईज यह देखो मेरे पास है यहाँ पे इसका remote control आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा सा remote control है गाईज यह इसके अंदर में बैटरी डालनी पड़ेगी और यहाँ पे देखो on off का button है यहाँ जो a b c है देखो यह a पे कम speed चलेगी b पे ज़्यादा speed चलेगी और c पे बहुत ज़्यादा speed में यह fly करेगा और जैसे हम इसको on करेंगे तो यहाँ पे light on हो जाएगी इससे हम इसको left right कर सकते हैं इससे हम इसको fly कर सकते हैं और यहाँ पर भी एक button है जो कि किसी ने किसी काम आने वाला है यहाँ पर भी एक button है guys यह देखो यहाँ पर light जलती है overall आप देख सकते है remote control कितना heavy है यानि कि आप समझ सकते हैं कि जो हमारा RC helicopter है कितना ज़्यादा amazing है remote की quality से आप देख सकते है तो इसके अंदर मैं battery डालता हूँ फिर आपको इससे start करके दिखाता हूँ इसके अंदर मैंने battery डाली है इसको मैंने बिल्कुल ready कर लिया है यहाँ पे इसके on off का button है जैसी मैं इसको on करूँगा तो guys यहाँ पे इसकी light on हो गई है यानि कि यह fly करने के लिए ready है और इसके निचे नहाँ पर एक और button है देखो जैसी मैं इसका button दबंगा तो यह भी on हो जाएगा अब guys यह देखो गई यहाँ से मैं आपको easily fly करके दिखा सकता हूँ यह देखो जैसी मैं इसको उपर करता हूँ तो guys यह देखो यह full speed motorist हैं और इसका आप sound भी सुन सकते हैं देखो यह देखो धीरे ग्रे में इसको औडा हुआ और guys यह देखो आप इसकी speed को कम जादा भी कर सकते हो यह देखो ज़ादा भी कर सकते हो एकदम से बहुत ज़ादा बढ़ा भी सकते हो एकदम से बहुत ज़ादा कम भी कर सकते हो यहां से आप इसको left right भी कर सकते हो तो चले गाइस हमना इसको outdoor में अच्छे से fly करके देखते हैं कि की सतरा से fly करता इसकी performance कैसी है सो गाइस यह देखो हमारे RC helicopter को में open ground में लेकर आगए हूँ और गाइस आप देख सकते हैं metal quality के साथ यह बहुत ही amazing दिखाई देता है यह देखो इसका जो design है वो सच में बहुत ही ज़ादा amazing है और गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पर इसकी on off का button है यहाँ से मैं इसको on कर लेता हूँ और गाइस यह देखो यहाँ से यह on हो गया है light यहाँ पर इसकी जल गई है और गाइस अब हम इसको जमीन पर रखके fly करने की Kos力 करेंगे मैंने इसको start कर दी और गाइस यह देखो स्टार्ट होते इसने कितने amazing तरीके से fly करना शुरू कर दिया है और guys सुरू में इसको control करने मुझे बहुत ज़्यादा दिक्कता है आप देख सकते हैं है ना बट ये बहुत ज़्यादा ऊपर तक उड़ता हुआ चला जाता है ये देखो guys और इसके बाद guys ये देखो थोड़ा सा नीचे गिर गया था तो मैंने इसको दोबारा से fly करने की कोसिस की और guys आप देख सकते हैं दोबारा से ये कितने amazing तरीके से fly कर रहा है और guys ये देखो बहुत amazing ये दिखाई देता है उड़ते time और guys ये बहुत ये उचाई तक चला जाता है बट guys ये देखो इसने यहाँ पर balance खोने की कोसिस की और guys यहाँ पर ये गिर गया है ये देखो अब guys मैं simply ने इसको हाथ से उड़ा कर देखता हूँ इससे पहले मैंने इसको जमीन पर रखके उड़ाया था इस बर मैं इसको हाथ से उड़ाने की कोसिस कर रहा हूँ और guys ये देखो हाथ से मैंने इसको छोड़ दिया और guys ये देखो कितने amazing तरीके से fly कर रहा है आप इसको left right भी ले जा सकते हैं उपर नीचे भी ले जा सकते हैं तो काफी amazing गाईजिए ये देखो आसमान में कितनी उपर तक उड़तावा चला गया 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 दिखना ही बंद हो जाता है और गाईजिए देखो यहां पर इक गिर गया था और अगर आपको और भी unboxing देखनी है RC helicopter की तो आप मुझे comment में बता सकते हैं मैं आपके लिए helicopter ले आ हुआ है ना आप अपनी पसंद के helicopter का नाम भी comment में लिख सकते हैं और गाईजि मैं आपको दिखाता हूँ हमारे पास है यहाँ पर एक बहुती बड़ा superhero वाला set जिसके अंदर में बहुत सारे character मिलने वाले हैं देखो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आट, नो, दस दस अलग-अलग superhero वाले character मिलने वाले हैं जो की सबसे ज़्यादा famous है तो चले गज़, मैं आपको इस अच्छे उस से open करके दिखाता हूँ देखो, यहाँ पर tape लगी है, है ना, यहाँ से मैं इसके tape अटानी पड़ेगी और guys, यह देखो, यहाँ से मैंने इसको निकाल लिया है बहार आज तक आपने इतना बड़ा super hero वाला set कभी भी नहीं देखा होगा इसको मैं यहाँ पर रख लेता हूँ, और guys, यहाँ पर Avengers Endgame लिखा हूँ और Avengers Endgame के लावा, इसके अंदर काफी सारे और भी character add की हूँ है जैसे कि Superman है, Batman है, है ना, कई सारे character add की है तो मैं आपको दिखाता हूँ one by one, तो guys, पहले इसका box हम यहाँ पर रख लेते है और guys, यह देखो, जो हमारा set है, वो कुछ इतना बड़ा है, वाउ और guys, यह देखो, इसके अंदर जो हमें character मिलते है, उनकी quality देखो यह है Superman, पहले आप इसकी quality देखो, इसका, इसका पूरा हाथ 360 degree घूम जाता है और पैर भी काफी घूमता है guys, यह देखो, जिससे इसकी quality का पता चलता है और आप इसका design देख सकते हैं, कितना amazing है, यहाँ पर Superman का logo है और guys, यह देखो, कितना बढ़िया कपड़ा इसके पिछे लगावा है, जो कि Superman के उड़ने के लिए होता है है ना, कितना amazing है, इसको मैं यहाँ पर रखता हूँ और guys, one by one दिखाने बाला है, तो मुझे बिल्कुल भी skip मत करना यह है guys, Thor, यह देखो, Thor को आप देख सकते है, Thor की quality आप देख सकते है, कितनी अच्छी है है ना, design भी आप देख सकते है, इसके भी पैर अच्छे तरीके से move होते है वाव यार, बहुत ही प्यारा है, यह पूरा set मुझे 600 रुपे का मिला गाइज, 600 रुपे मुझे बहुत सारे character मिले है, वन बाई वन में आपको दिखा रहा है, यह देखो, इस पर मैं आपको दो character दिखाता हूँ, यह देखो, इसकी तो गाइज आप देख सकते हैं, गरदन भी अच्छे से move होती है, हात भी move होते हैं, पैर भी move होते हैं, और य इस तरह की लोकी की तलवार भी है, यह देखो, कुछ इस तरह का थौर का दूसरा वाला हैमर भी है, यह देखो, वाओ, कितना cool दिखाई दे रहा है, छोटा साय है, इसको मैं यहाँ पर रख लेता हूँ, और यह देखो, हमारे कास यहाँ पर Captain America की Shield भी है, यह देखो, Captain America की Shield भी है, हल्क भी है, आप देख सकते हैं, हल्की की quality देखो, और यहाँ पर Captain America भी है, यह देखो, है ना कितना जादा amazing, पूरा का पूरा सेट बहुत ही जादा amazing है, क्योंगी काफी सारे character है, और इतने सारे character में से, आपका सबसे favorite character कौन सा है, उसका नाम आप मुझे comment में बत दिखाए दे रहा है, और गईज कुछ इस तरह की एक तलवार भी है, इसको मैं यहाँ पर रखता हूँ, और यहाँ पर चार character बचे मैं आपको दिखाएता हूँ, यह देखो, यह आंट मैन, यह देखो, एवेंजर के set के बीचे में बेट मैन को भी डाल रखा है, और इतने सारे character मैंने आपको दिखाएं, इन सभी में से आपका सबसे favorite कौन सा है, अगर आपने Superman movie देखें तो आपको पतागा Superman कितना ज़्यादा strong होता है, मुझे तो Superman और Iron Man सबसे ज़्यादा पसंद है, आप मुझे बताना है इन सभी में से आपका सबसे favorite कौन सा है, तो आप देख सकते हैं, 600 रुपे के set में काफी सारे character में देखने में मिले हैं, अब guys मैं आपको दिखाता है हमारे पास है यहाँ पर एक बहुती प्यारा सा अंगूठी का set, इससे पहले मैं आपको सेम इसी design वाले box के अंदर काफी अलग-अलग अंगूठीया दिखाई हैं, और guys यह वाला बहुत अलग है, क्योंकि इसके अंदर जो अंगूठीया है, उन सभी का design पहले वाले से बिलकुल अलग है, यह देखो, है ना, कितना प्यारा है guys, इसके अंदर 30 से भी ज़्यादा अंगूठीया आपको मिलेगी, total 30 प्लस अंगूठीया हैं, यह देखो, जो की ब बहुत सारे क्यूट क्यूट से toyar बने हैं, जैसे कि देखो, यह चोटा सा rabbit type का बनावा है कुछ, है ना, कितना क्यूट दिखाई दे रहे हैं, और एक चोटी सी क्यूट सी doll है guys, यह देखो, वाउ, और यहाँ पे देखो, चोटा सा echo teddy भी आ रहे हैं, यह देखो guys, है ना, क butterfly वाली shape में भी अंगूठी है, वाउ, और guys, देखो, यह कोई fruit है guys, यह देखो, है ना, बहुत ही cool cool design वाली अंगूठी है, हमें इसके अंदर देखने को मिलती है, छोटे बच्चों की तो बहुत यहादा favorite हो सकती है, guys, यह देखो, pineapple वाले design में अंगूठी, total आप देख सक हो, यहाँ पर bent 10 मना हुआ है, यहाँ बेंट 10 alien भी बने है, सारे के सारे, पूरा का पूरा पट्टा आप देख सकते हैं, कितना ज़्यादा amazing quality का है, bent 10 यहाँ पर लिखा हुआ है, bent 10 यहाँ बना भी हुआ है, यहाँ से हम इसको open करेंगा, तो guys, यहाँ पर हम time भी देख सकत वाँ, है ना, काफी प्यारी सी benton वाली watch है, अगर आपका benton favorite character है, तो comment में बताना, अगर आपने benton cartoon देखा है, तो वीडियो का like जरूर करना, इसको मैं यहाँ पर रख लेता हूँ, और हमारे पास है यहाँ चोट सा प्यारा सा toy, जो की है guys, डोरे मॉन, यह देखो, है ना और guys, मैं आपको बता दूने, डोरे मॉन जैसे दिखने वाला toy, actual make sharpner है, यह देखो, है ना, यहाँ से pencil डालेंगे, तो pencil को sharp कर सकते हैं, और overall यह कुछ ऐसा दिखाई देता है, 20 rupees का मुझे मिला, यहाँ से pencil डालेंगे, तो pencil को sharp कर सकते हैं, अगर आपने कभी डोरे मॉन व यह actual में क्या है, आपको बहुत यह दा मज़ा आगा इसे देखके, तो guys, यह देखो, यहाँ से इसका box में open कर रहा हूँ, थोड़ा सा time लग रहा है, और guys, यह देखो, box मैंने open कर लिया, इसको यहाँ पर रख लेते हैं, और guys, इसके अंदर हमें मिलती है, कुछ इस तरह के design वाली एक, बहुत ही प्यारी सी cat वाले design वाली eraser, यह देखो आई, कितनी बड़ी eraser है, आप मेरे आद में देख सकते हैं, design इसका थोड़ा सा cat जैसा है, यहाँ पे देखो, कुछ इस तरह से इसके अंदर छेद हैं, और यह पूरा पूरा ही एक eraser है, जो कि pencil का लिखा हुआ, erase करने के काम आएगा, है ना कितनी amazing चीज़, और यहाँ से आप इसके पार्ट को अलग भी कर सकते हैं, अगर आप इसे अलग करना चाहो ना, तो यहाँ से यह अलग भी हो जाता है, सेम इसी तरह से काई, इसके काफी सारे पार्ट अलग हो सकते हैं, जिनने आप assemble करने के बा वाली सूपर कार, पहले आप इस सूपर कार का design देखो, वाव, कितना awesome है guys, है ना, बहुत ही प्यारी सी है, और गाई, कुछ इस तरह से आप इसको pushback करके चला सकते हैं, यह मैंने इसे pushback किया, और guys यह देखो, यह आगे की तरह बहुत ही जादा speed से भागने वाला toy है, यह यह देखो गाई, यह ना, कितना amazing, मुझे बहुत यह दा पसंद है इस तरह की pushback वाली car, बट जो इस car का design है, उस सच में काफी जाद amazing है, करोड़ो वाली जो car होती है, वैसा इसका design है, इसको मैं यहाँ पर रखता हूँ, और मेरे पास है, यहाँ पर कुछ इस तरह का robot वा मिला गाई, आप देख सकते हैं, 20 रूपीज में double sharpner, इसको मैं यहाँ पर रखता हूँ, और मेरे पास है, यहाँ पर एक कुछ इस तरह का चोटा सा क्रोकोडाइल, यह देखो, है ना, और गाई, यहाँ से अगर मैं इसको open करूँ, तो गाई, यह भी actual make sharpner है, यह देखो, ह है ना, और गाई, आपको मैं बता दूँ, यह baby sharp भी actual make sharpner है, यह देखो, है ना, इतने जादा amazing design वाले sharpner मैंने आज तक आपको दिखाए हैं, कि गाई, बहुत यादा मज़ा आ जाता है इन्हें देखके, है ना, आप देख सकते हैं, इसका design देखकर कोई भी यह नहीं बता पाईगा कि guys, actual में एक sharpner है, बढ़काईश आप देख सकते हैं, यहाँ से pencil डालके आप pencil को sharp कर सकते हैं, कितनी प्यारी सी चीज है, इसको मैं यहाँ पर रखता हूं, और हमारे पास है, यहाँ पर एक senta close वाला कुछ इस तरह का, चाबी का छला, देखो, यहाँ पर Christmas लिख सकते हैं, कितनी awesome है, वाउ यार, इसको मैं यहाँ पर रख लेता हूं, और मेरे पास यहाँ पर कुछ erasers हैं, जैसे की guys, यह देखो, 10 रुपे की erasers है, मैं आपको पहले इसका design दिखाता हूं, यह देखो guys, यहाँ से इसका एक part निकल गया है, मुझे लगाना पड़ेगा पहले, यह देखो, कुछ इस रखी एक eraser है हमारे आप में, जो कि astronaut वाले design में आती है, जो कि 10 रुपे की eraser है, और इसका यह वाला part बार बार निकल जा रहा है, पता नी क्यों, यह देखो, है ना आप देख सकते हैं, कितनी प्यारी eraser है, design आप देख सकते हैं, color आप देख सकत जो कि एक्चल में, unicorn वाले design वाली दिखाई देती है, इसको आप pencil के उपर कुछ इस तरह से लगा के use कर सकते हैं, यह देखो, यहां से पहले मैं इसको निकाल देता हूँ, यह देखो, यहां से आप इसको pencil के top के तोर पर लगा सकते हैं, और जब आप कुछ गलत लिखे दे तो comment बताने video को like जरूर करना, और इस pencil के उपर कुछ इस तरह की eraser लगी वी थी, इसको मैं वापिस लगा लेता हूँ, और तो और guys मेरे पास यहां पर बहुत सारे different type के toys हैं, जैसे कि guys मेरे पास है यहां पर एक बहुती बड़ा iron man, आप guys यह normal iron man नहीं है, यह बहुती प्य प्यारा toy बन जाएगा, जब मैं इसको इस hoverboard के ऊपर लगाऊँगा, यह देखो, आप देख सकते हैं कितना बड़ा hoverboard है मेरे पास, है ना, इसके अंदर में batteries डालनी पड़ेगी, पहले check कर लेते हैं, batteries है या नहीं है, इसके अंदर हम पहले batteries डाल लेते हैं, यह देखो, है यह मुझे I think 450 rupees का मिला है, यह देखो, यहाँ पर हमें iron man इसके अंदर डालना पड़ेगा, और हमारा iron man वाला toy कुछ इस तरह से ready हो गया, यह देखो, यहाँ से मैंने इसको connect कर लिया, इसके उपर लगा दिया, set कर दिया, पूरा का पूरा hoverboard कुछ ऐसा दिखाई देता है, वाउ, कितना जादा उस समय गाईज, इसका design सच में काबिले तारीफ हैं, और यहाँ पर on off का button है, और यहाँ पर एक कुछ इस तरह का circle बनावा है, जो कि गाईज, इसको on off करने के बाद इसको चलाता है, देखो, मैं इसको on कर लेता हूँ, और गाईज यह देखो, इसकी वजह से वर्क करता है, और गाईज यह देखो, यहाँ पर light जल रही है, वाउ, overall आप देख सकते हैं, कैसा ही दिखाई दे रहे हैं, इसकी lighting का effect आप देख सकते हैं, इसकी lighting का effect यह देखो, मेरे हाथ पे, हैना कितना ज़्यादा amazing, यह देखो, पूरे room में स्टेम इसकी lighting का effect आपको दिखाई दे रहोगा, अई मैं आपको इसके first पे चला के दिखाता हूँ, पहला आप इसका design देख सकते हैं, कितना ज़्यादा हो समय, तो इसका हम ओफ कर लेते हैं, अगर आपने iron man movie देखे तो वीडियो को लाइक जरूर करना, तो चलेगा इसको first पे चला के देख और जैसे यह किस चीज़ से टकराता है, तो अपनी direction automatically बदल लेता है, इसके अंदर sensor लगे में देखो, अब यह टकराया है, और गाईज यह देखो, इसनी अपनी direction बदल लिया है, और हर बार यह ऐसा ही करता है, और गाईज आप देख सकते हैं, अंधिरे में इसकी lighting कितनी ज़्यादा amazing दिखाई देती है, यह देखो, वाउ, बहुती beautiful दिखाई देता है, पूरे कमरे में रोसनी बहुत ज़्यादा amazing दिखाई देती है, और आप देख सकते हैं, की स्थरा से चलता है, है ना, मैंने इसको कम space में आपको चला के दिखाया है, अगर मैं इसको open space में चला के दिखा था, तो आपको पता चलता, कि जब एक चीज़ से टकराया था, तो अपनी direction कैसे बदल लेता है, काफी प्यार और काफी महीदार सा toy है, तो गाईज आपने देखा कि हमारा iron man वाला hoverboard कितना ज़्यादा amazing है, इसको आप यहां से अलग भी कर सकते हैं, देखो, मैंने इसके दोनों पार्ट अलग कर लिए हैं, ताकि आप इसको आराम से रख सकें, देखो, जो iron man वो कितना ज़्यादा cool दिखाई दे रहा है, और जो hoverboard है, वो बिल्कुल अलग हो गया है, तो इनको मैं यहां पर रख लेता हूँ, अगर आप पर toy पसंद आया, तो चीज तरह का इक, space vehicle यह देखो, यहां पर आप देख सकते हैं, आप लिकाए space vehicle, space वाला पूरा pattern बनावा है, यह देखो, है ना, कितना amazing है, एस्ट्रोनोट वगरा बने है, यह देखो, है ना, पीछे से भी आप देख सकते हैं, सेम इसी तरह का pattern है, और गईज एक्च्वल म भी सकते हैं, यह बस की तरह वर्क करता है, और गईज मैं आपको बता दूँ, यह double decker बस actual में एक geometry box है, यह देखो, यहां से अकर हम इसको open करेंगे, तो गईज यह देखो, यहां से अपन करेंगे, तो गईज यह देखो, और जादा open होगे, यहां पर 1 से 9 तर टेबल इसके अंदर sharpner लगा हुआ है, जो कि pencil को sharp करने के काम आता है, यह देखो, यहां पर, यहां पर इसके अंदर sharpner लगा हुआ है, मैं आपको दिखाए तो कैसे, यह देखो, यहां पर इसके नीचे sharpner लगा हुआ है, जो कि आप देख सकते हैं, कुछ इस तरह से यहां से बंद ता मिल सकता है तो इसको मैं यहाँ पर रख लेता हूँ और तो और हमाले पास यहाँ पर एक और पैंसिल पाउच है यह देखो यह बहुत ही स्पेशल पैंसिल पाउच भी हम इसे कह सकते हैं पहले आप इसकी पैकिंग देखो कितनी हैवी इसकी पैकिंग है यहाँ से हम इसको open कर लेते हैं पहले और गाई यह देखो मैंने से open कर लिया है और तो और हमारा जो pencil पाउच है वो यह देखो गाई कुछ ऐसा दिखाई देता है वाउ कितना ज़्यादा amazing है यहाँ पर लिखा rainbow unicorn और unicorn का आप design देख सकते हैं कितना ज़्यादा cool है है ना और और आद देख सकते हैं आपका pencil पाउच या geometry box कुछ ऐसा दिखाई देता है इस तरह के geometry box में आपको पहले भी दिखाए है इसको मैं open करके दिखाता हूँ उससे पहले गाई जम आपको बता दूँ इस तरह के आपको pencil पाउच 1500 से 200 रुपे के बीच में मिल देंगे quality और design के इसाब से price थोड़ा कम ज़्यादा होता रहता है और गाईज यह देखो अंदर से कुछ ऐसा दिखाई देता है light pink कलर का है यहाँ पे जाली लगी है ताकि आप कोई भी समान रखें तो यहाँ पे आपको अच्छे से visible होता रह कितना प्यारा है गाईज अगर आपको unicorn पसंद है तो comment मताना और गाईज आप देख सकते हैं कितना ज्यादा cool यह दिखाई देता है इससे पहले मैं आपको बहुत सारे unicorn वाले toys दिखाई है इसको मैं यहाँ पे रख लेता हूँ और तोर हमारे पास है यहाँ पर एक बहुत का launcher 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 को हम यहाँ पर लगा के इसको ready कर सकते हैं कुछ इस तरह से यह देखो है ना यह देखो यह मुझे 150 रूपीज का मिला है बॉल वाले design वाला spinner इसका जो design है football जासा है अब मैं आपको इसे चला कर दिखाता हूं यहाँ पर चलाता हूं गो और गाईज यह दिखो किस त design आप देख सकते हैं बहुती जादा cool है बहुती प्यारा sound आ रहा है इसके अंदर से हैंना मज्या और इसका design है यह सच में καफी जादा cool है मुझे personally यह बहुत ही ज़्यादा पसंद आया इसको मैं यहाँ पर रख लेता हूँ और हमारे पास है यहाँ पर कुछ इस तरह का बहुत ही प्यारा सा color का set यह देखो 12 color यहाँ पर लिखावा है देखते हैं इसके अंदर में क्या मिलता है यह देखो color light pen कुछ इस तरह का यह है पहले हम इसको बहुत सारे अलग अलग design वाले पैन है मैं सारे के सारे बाहर निकाल लेता हूँ फिर मैं आपको दिखाता हूँ यह देखो आपको बहुत यहादा मजा आने वाला इसको देखके और यह देखो कुछ इस तरह की पैकिंग है पैकिंग से मैंने बाहर निकाली है इसको हम यहाँ पे रखते हैं और तो और गाई यह हूँ में इसके अंदर देखने को मिलते हैं कुछ ऐसतरा के बहुत ही beautiful beautiful color pens यह देखो वाव है ना कितनव उससम पहले हց इसका design देखो और अब इसका design देखो वाईज छोटे प्यारे प्यारे cute cute toy इंके ओपर बने वें यह देखो कितना ज़्यादा उस्ता मैं ये देखो और एक कुछ इस तरह का है मज़ा आ गया है ना अब मैं सारे के सारे आपको एक साथ करके दिखाये ता हूँ और फिर मैं आपको बताता हूँ कि इनको हम यूज कैसे कर सकते हैं च्छे अलग अलग कार्टून करेक्टर मेरे सामने और कितने ज़्यादा कूल दिखाई दे रहे हैं आप देख सकते हैं अब मैं आपको ये दोनों यूज करके दिखाता हूँ पहले ये देखो ये कलर की तरह वर्क करता है हाइलाइटर की तरह भी वर्क करता है ये देखो आप इसको अपने हाथ पर भी चला सकते हैं डारी पर भी चला सकते हैं नॉर्मल पैन की तरह चलाएंगे तो ये देखो ये कुछ इस तरह से वर्क करता है अब मैं आप कोई दूसरा दिखाता हूँ गाई यह देखो इसका पहला आप डिजाइन देखो चोटा सा क्यूट सा डॉग है नीचे से एक ग्रीन कलर है यह देखो और इस ग्रीन कलर को भी आप दो तरह से यूज कर सकते हैं यहां से आप यूज कर गए ते पतला चलता है यह और यहां सा यूज कर गए यहां श्यूसरा से तो यह डार्क चलता है है यह Kensलर और यहां इसके बारा आप का कलर एकने की तना मेजिंग और यहां से काई बिलू टाइप का कलर ard цен यह देखो वाव बहुत भी processed 이제 ऊंट वा मेज़से और इंका डिजाइन भी आपने देख लिए काफी ज़्यादा कूल है काफी प्यारा सा टोय है इसको हम यहाँ पर रख लेते हैं और तोर हमारे पास है यहाँ पर एक बहुत ही प्यारा सा एलिफेंट यह देखो जो कि चलने वाला एलिफेंट है यह मुझे 250 रुपीज का मिला है पहले आप इसका डिजाइन देखो कितना उस समय यह देखो है ना बहुत ही क्यूट सा एलिफेंट है इसके अंदर में बैटरीज डाल नहीं होती है यहाँ पर मैं आपको दिखाएता हूँ यह देखो है अपको आपको आउन करके दिखाता हूँ इसका सांड सुनाता हूँ और की स्तरा से वर्क करते है मैं आपको बता एजेता हूँ यह देखो पहले आप इसका डिजाइन देख सकते हैं कितना बेजिंग है यहाँ पर ऑन ओफ का बटन है और गई देखो और गाईस आप देख सकते हैं अगर हम इसको फर्स पे यूज़ करेंगे तो कुछ इस तरह से चलता हुआ जाता है काफी कूल हो गाईस देखने में बहुत यादा क्यूट दिखाई देता है इसके अंदर साउंड भी काफी अच्छा आता है काफी प्यारा सा टॉय है गाईस प्राइस इसका काफी जादा है बढ़ छोटे बच्चों के लिए बहुत ही जादा एंटर्टेंडिंग चीज़ है अगर आपने इस तरह के टॉय कभी यूज़ की हैं जो की चलने वाले टॉय होते हैं सबसे पहले तो हमें यहाँ पे एक एस्ट्रोनोट देखने को मिलता है जो की स्पेस में जाने वाला आदमी होता है जिसे एस्ट्रोनोट का जाता है यह देखो कुछ ऐसा इसका डिजाइन है यहाँ पे एक एलियन सिप है यह देखो है ना वाव कितना ज्यादा कूल इसका कलर और डिजाइन है और गई यहाँ पे कुछ इस तरह का रोबोट जैसा टॉय है और गई यहाँ पे एक एलियन भी है ग्रीन कलर का वाव कितना क्यूट दिखाई दिरह गई जैना और यह सारी ही चीजे एरेजर है और यहाँ पे हमारे पास कुछ इस तरह का स्पेसशिप है और गई देखो कुछ इस तरह का एलियन है बहुत ही प्यारा सा और एक स्पेस में जाने वाला कुछ इस तरह का रोकेट है टोटल हमें आप देख सकते हैं इतनी सारी eraser इसके अंदर देखने को मिलती है 1, 2, 3, 4, 5, 6, और ये 7 7 eraser समय इसके अंदर देखने को मिलती है जो कि actual में pencil का लिखावा बहुत ही आराम से erase कर देती है पूरा का पूरा set बहुत ही आदा amazing है क्योंकि इसके अंदर जितनी भी चीज़े हैं सभी का design और color बहुत ही ज़ादा अलग अलग है और तो और guys हमारे पास है पर कुछ इस तरह की चोटी सी गाड़ी pushback वाली गाड़ी और गाड़ी का design आप देख सकते है smiley face यहाँ पर बनावा है taxi इसके ओपर लिखावा है और कितनी ज़ादा cool दिखाई देगी है इसको अगर आप चलाना चाहें तो pushback करके कुछ इस तरह से चला सकते हैं guys यह देखो है ना इस तरह का toy guys काफी महंगा होता है अगर आप इतनी सी छोटी सी कार इस तरह की लोगे ता आपको यह 50 रुपे की मिलेगी यह देखो चोटा सा toy पुश बैक वाला और इसका प्राइज 50 रुपे तक हो सकता इसकी quality की वज़े से है ना कितनी amazing सी चीज़ इसको यहाँ पर लगे ते हैं और guys last में मैं आपको दिखाता हूँ हमारे पास है यहाँ पर कुछ इस तरह का बीटीएस वाला बहुत amazing set जिसके अंदर हमें 3-4 बीटीएस वाली चीज़े देखने को मिलने वाली है अगर आपने बीटीएस अगर आप बीटीएस आर्मी है guys तो कॉमेंट में बताना बीटीएस के फैन है तो कॉमेंट में जरूर लिखना है ना इसको कहां से open करेंगे देख लेते हैं इसको हम यहां से open करने वाले है तो इसके पर tape लगी हुई है तो tape को पहले मैं यहां से हटा लेता हूं guys यहां पर tape लगी हुई है और guys tape को मैंने हटा लिए है तो जल्दी से इसको open करते हैं आपको दिखाता हूँ कि हमें इस set के अंदर क्या-क्या देखने को मिलने वाला है ये देखो, जितने भी चीज हमें इसके अंदर देखने को मिलेंगी, सारी BTS वाली है ये देखो, वाउ, कितना ज़्यादा amazing है, यहाँ पर लिखा सार्पन, इरेजर और पैसे रख सकते हैं ये देखो, है ना, कितना amazing अंदर से आप देख सकते हैं, overall आप इसकी quality और color देख सकते हैं, कितना awesome है इसका आप band करोगे, इस तरह से तो guys ये खराब नहीं होगा, है ना, आप देख सकते हैं इसको मैं यहाँ पर रखता हूँ, और हमारे पास है कुछ इस तरह एक बीटियस वाला चाबी का छला, ये देखो guys, बहुत ही जादा amazing है, quality आप देख सकते हैं ये लकड का बना हुआ है, ये देखो है ना, overall आप देख सकते हैं, कितना cool ये दिखाई दे रहा है इसको मैं यहाँ पर रखता हूँ, और हमारे पास यहाँ पर एक और टो है, जो कि I think ये देखो, बीटियस वाला बेज है जिसको आप अपनी सार्ट पे, पैंट पे कहीं पर भी लगा सकते हैं, कैसे लगाएंगे आप देख सकते हैं, कितनी cool दिखाई दे रही है ये देखो, वाव, बहुत यादा उस समय गाईज, है ना, सुगज़ आप देख सकते हैं, काफी प्यारा सा gift box pack है, गाईज़ ये है, और last में हमारे पास हैं, यहाँ पर एक बहुत अमेजिंग सा set, मैं आपको दिखाता हूँ, ये एक तरह का lamp है, और ये lamp पहले मैं आपको open करके दिखाता हूँ, ये देखो, कुछ ही इस तरह के box के अंदरा में ये मिला है, और जो हमारा lamp है कैसा दिखाई देते हैं, आप ये एक study lamp है, जो की पढ़ाई करने के काम आने वाली चीज है, अगर आप अंदेरे में study करने तो इस lamp को use करके study कर सकते हैं, और जो इसका design है, वो भी काफी unique है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, moon बना हूँ है, astronaut यहाँ पर बना हूँ है, बहुत ही प्यारा और तो और आप इसको यहाँ से band भी कर सकते हैं, किसी भी direction में आप इसको band कर सकते हैं, गाईज यह देखो, है ना, अब गाईज मैं आपको इसको अंधेरे में यूज करके दिखाता हूँ, एक second का wait कीजिए, so गाईज देखो, पूरे room में मैंने अंधेरा कर लिया और गाईज यह देखो, अब इसकी रोसनी देखो गाईज आप, कितनी ज़्यादा रोसनी है इसके अंदर, और गाईज यह देखो, इतनी ज़्यादा रोसनी है कि पूरी स्क्रीन में दोबारा से आपको सारी चीज़े अच्छे से visible हो रही होगी, अगर मैं इसको यहाँ से प्यारी चीज़े, अगर मान लो आप इसको यहाँ पर स्टेंड करते हैं कुछ इस तरह से, तो गाईज आप देख सकते हैं, आपके पूरे सामने रोसनी ही रोसनी आपको दिखाई देखी ताकि आपको स्टडी करने में आसानी हो, और जो इसका दूसरा मोड है, वो अंदे सो गाईज मुझे तो परसनल ये लेंप बहुत ही जादा पसंद है, इसको मैं यहाँ पर रख लेता हूँ, और आप देख सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैंने आपको बहुत सारे डिफरेंट टाइप के टॉज दिखाएं, इन सभी टॉज में से आपको कौन सा टॉज स साथ तब तक एले थैंको रेंट बाई बाई गाईज